और छिंदवाड़ा से अगली खबर है, जहाँ एक देश एक चुनाव को लेकर कमलनाथ ने एक बयान दिया है। कमलनाथ ने एक देश एक चुनाव को खिलौना बताया है। ये बात मोदी ये बात मोदी जी का एक और खिलौना है, ये कहना है कमलनाथ का। सबको उलझाने के लिए नया दाव है, ये आरोप भी कमलनाथ लगा रहे हैं। One nation one election impractical है, यानी कि अव्यवहारिक है। बीजेपी और मोदी जी के पास एक ही काम है, राहुल गांधी की झूठी आलोचना करना। बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी के पास कुछ बचा ही नहीं है, यह कहना है कमलनाथ का। कमलनाथ के बयान पर शिवराज सिंह चौहान ने पलटवार किया है। राष्ट्रहित को राजनीति के ऊपर रखें, यह कहना है शिवराज सिंह चौहान का। आपको बता दें कि वन नेशन वन इलेक्शन पर फैसला हो चुका है। इसको लेकर पूरे देश भर से राजनीतिक प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। अब ऐसे में मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी और इस पूरे फैसले को वन नेशन वन इलेक्शन को खिलौना बता दिया है। कई सारे आरोप भी लगाए, जिसको लेकर शिवराज सिंह चौहान ने भी पलटवार किया। सुनिए क्या कुछ कहा।
भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी के पास कुछ बचा नहीं है, केवल राहुल जी की झूठी आलोचना, झूठ बोलना, यही अब बचा है। देखिए ये कितना प्रैक्टिकल है। आज किसी सरकार का नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाए और भंग करनी पड़े तो क्या करेंगे? तो ये इम्प्रैक्टिकल बात है। मोदी जी का एक और ये खिलौना है आ, सबको उलझाने के लिए।
तो कमलनाथ one nation one election को इम्प्रैक्टिकल यानी कि अव्यवहारिक बता रहे हैं। तो इसी पर शिवराज सिंह चौहान ने भी पलटवार किया, क्या कुछ कहा जरा वो भी सुन लीजिए।
सभी राजनीतिक दलों से अपील करता हूं, इसमें राजनीति ना करे, राष्ट्रहित से, राष्ट्रहित को राजनीति से ऊपर रखे और सब मिलके इस फैसले का समर्थन करें। मैं जनता से भी अपील करता हूं, आज भावुक होकर के अपील कर रहा हूं, सारा देश इस निर्णय के पीछे खड़ा हो जाए, जन अभियान चले इसके लिए और मिलकर सब रोज होने वाले, हर छह महीने में होने वाले चुनाव से देश को मुक्ति दिलाए।
और इस पर ज्यादा जानकारी के साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जी हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। Manoj ji, one nation one election पर फैसला आया। एक तरफ पूर्व मंत्री कांग्रेस के बड़े नेता सज्जन सिंह वर्मा इसके पक्ष में है, कह रहे हैं कि आना चाहिए लेकिन इसका पूरा खाका तैयार होना चाहिए, रोड मैप सरकार को जनता के सामने रखना चाहिए। तो दूसरी तरफ कमलनाथ कह रहे हैं कि ये तो इम्प्रैक्टिकल बात है, अव्यवहारिक है, हो ही नहीं सकता। कई सारे सवाल भी खड़े कर रहे हैं इस पर।
देखिए, होगा या नहीं होगा, लेकिन उस तरफ सरकार ने कदम तो बढ़ा दिए, क्योंकि कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है और सैंतालीस ऐसे अलग-अलग राजनीतिक दल थे जिनसे राम, रामनिवास कोविंद, जिन्होंने पूरा, जिनको अध्यक्ष थे, जिन्होंने इस पूरी कवायद की है इस पूरे मसले को लेकर, जो एक कमेटी बनाई गई थी उसके चेयरपर्सन थे वो, उनके नेतृत्व में एक कमेटी बनी जिसने ये जाना कि कैसे वन नेशन वन इलेक्शन को लागू किया जा सकता है। उनकी सिफारिशों को ही मंजूरी दे दी कैबिनेट ने। तो उसमें सैंतालीस ऐसे राजनीतिक दल थे जिनसे बात की गई और पंद्रह ने कहीं विरोध के स्वर उनके सामने आए थे, यानी बहुमत के तौर पर हम देखें तो ज्यादातर दल यही चाहते थे कि ये व्यवस्था होना चाहिए, जैसा सज्जन वर्मा कह रहे हैं। लेकिन कमलनाथ जी के पास लंबा अनुभव है और अपने अनुभव के आधार पर ही वो कह रहे होंगे। लेकिन दूसरी बात भी आप देखिए कि राहुल गांधी को लेकर लगातार जो बातें कहते रहते हैं उसको लेकर भी उन्होंने बात कही है। लेकिन वन नेशन वन इलेक्शन का जो मसला है, मुझे लगता है इस पर विवाद तो गर्माता रहेगा लगातार, क्योंकि विपक्ष ये नहीं चाहेगा, विपक्ष की तरफ से लगातार आरोप प्रत्यारोप लगाए जाते रहेंगे। लेकिन बड़ा मुद्दा यही है कि क्या शीतकालीन सत्र के दौरान ये लागू हो जाएगा, तो ये देखना होगा। पर कमलनाथ के बयान के बाद अब इंतजार भारतीय जनता पार्टी का, जैसे शिवराज जी कह रहे थे, वो अपील कर रहे थे, लेकिन उन्होंने वन नेशन वन इलेक्शन को एक खिलौना बता दिया, तो क्या खिलौना बना बताना उचित है?
जी। हम्म
और इस पर अब किस तरह की प्रतिक्रिया आती, लेकिन ये विवाद भी गरमाएगा, इस पर सियासत भी गरमाएगी, क्योंकि अभी तो इसमें लंबा समय है, अभी तो सिर्फ मंजूरी मिली है कैबिनेट की और उसके बाद आगे चलकर शीतकालीन सत्र में इस बिल को पेश करना है, उसके बाद तमाम तरह की चीजें दिखाई देंगी।
हम्म हम्म बिल्कुल मनोज जी, और जब मध्य प्रदेश में चुनाव हुआ करते थे पहले के समय में, तब भी ये बयानबाजी देखने को मिलती थी और शिवराज सिंह चौहान, कमलनाथ भी एक दूसरे पर पोस्टर वॉर करते हुए दिखाई देते थे। लेकिन शिवराज सिंह चौहान ने एक बात स्पष्ट की है कि जब राष्ट्रहित की बात हो तो राजनीति से उसको ऊपर रखना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया मनोज जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी हम तक साझा करने के लिए। एक और बड़ी खबर।